Hyundai ने creta को पिछले साल ही नया जनरेशन मॉडल दिया है और अब फिर से Hyundai तैयार है अपनी इस creta को और एक facelift देने के लिए, जो कि ट्वेंटी ट्वेंटी टू में आएगा। और ये नया facelift india में भी आने वाला है, लेकिन इंडियो इंडोनेशिया में facelift मॉडल को शोरूम पर भी पहुंचा दिया गया है। तो उम्मीद पूरी यही है कि वो वही डिज़ाइन और ऑलमोस्ट वही सब फीचर्स के साथ में creta facelift twenty twenty two India में भी आ सकती है। इसका एक्सपेक्टेड लॉन्च india में अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी टू का है, तो स्टार्टिंग ऑफ अप्रैल में ही शायद Hyundai इसको india में लॉन्च कर दे। तो चलिए अब इस वीडियो में हर एक वो बात करते हैं जो कि हमें twenty twenty two Hyundai Creta India में देखने को मिल सकती है। वीडियो एंड तक ज़रूर देखना, इसकी प्राइजेस मैं आपको एंड में बताने वाला हूँ। creta जब से इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में आई है, ये हमेशा से फीचर लोडेड रही है, हमेशा से ये गाड़ी रिच रही है इन टर्म्स ऑफ फीचर्स। और अब ट्वेंटी ट्वेंटी टू facelift के साथ Hyundai ने इसमें और भी ज़्यादा फीचर्स ऐड कर दिए हैं। तो सबसे पहले फीचर से ही शुरुआत करते हैं। फ़िलहाल ग्लोबली जिसके दो वेरिएंट्स हैं वो सामने आए हैं जो कि शोरूम पे पाए गए। एक था स्टाइल और दूसरा है प्राइम। तो दोनों top of the line variants रहने वाले हैं जो कि इंडिया इंडोनेशिया में अभी फ़िलहाल दिखाए गए हैं। वो शायद एस एक्स या एस एक्स ऑप्शनल हो सकते हैं हमारे इंडिया में। ये प्राइम और स्टाइल दोनों में आपको छोटे मोटे चेंजेस देखने को मिलेंगे, तो इन दोनों की कंपैरिजन में अब बात करते हैं आगे। प्राइम वेरिएंट जो रहने वाला है उसमें आपको extra embellishments for better look मिलने वाले, जो कि और इसके अलावा skid plate with red lining आपको मिलेगी। और रेड लाइनिंग जो है वो पूरा लाइनअप अंडर लाइनिंग में होगा स्किड प्लेट के ऊपर, और and at the same treatment carried out to rear bumper as well. Whereas style variant जो रहने वाला है उसमें आपको white exterior paint with blacked out pillars मिलेंगे, जो कि आप बोल सकते हैं ड्यूअल टोन रहने वाली है। बेसिकली ब्लैक्ड आउट रूफ भी होगी, कम्प्लीटली ब्लैक्ड आउट ग्रिल होगी with a gloss finish, panoramic jewel theme finish है जो कि Hyundai इसको बोलती है, जो इंस्पायर्ड है Hyundai Tucson से। स्टाइल में एयर प्योरीफायर आपको मिलेगा, इसके अलावा पैनारोमिक सनरूफ मिलेगी, sixty to forty split seat शायद मिलेंगी इसमें, जो प्राइम में अवेलेबल नहीं है। प्राइम में L E D turn indicator with illumination भी मिलता है, जो सब प्राइम वेरिएंट में नहीं मिलने वाला है। अगर हम डिज़ाइन के बारे में बात करें तो हम ये बोल सकते हैं कि Hyundai ने इसको कम्प्लीटली रीडिज़ाइन कर दिया है, जो कि अक्सर कंपनीज अपनी प्रोडक्ट्स के साथ में नहीं करती। इतने सारे चेंजेस जो है वो अमूमन प्रोडक्ट के नए जनरेशन के साथ में कंपनीज करती है। facelift के साथ ये सब सीन जो रहता है वो बहुत कम होता है, लेकिन Hyundai ने इस बार creta के साथ में बहुत सारे चेंजेस एक्सटीरियर में भी कर दिए हैं, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। ग्रिल जो है वो ट्यूसॉन से इंस्पायर्ड होने वाली है। Reprofile front bumper and skid plate रहने वाली है। इसके अलावा dual dual beam projector headlamps with L E D units होंगे जो अगेन ट्यूसॉन से इंस्पायर्ड या फिर ट्यूसॉन जैसे ही सेम होने वाले हैं। अब अगर बात करें पावर ट्रेन और ट्रांसमिशंस के बारे में तो इसमें आपको टोटल पांच जो है वो इंजन ऑप्शन मिलने वाला है। जो पहला है one point five naturally aspirated petrol engine जो मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में आएगा। इसके अलावा one point five litre petrol engine जो C V T gearbox automatic के साथ में आएगा। इसके अलावा और एक पेट्रोल इंजन जो one point four turbo petrol जो डी सी टी के साथ में आने वाला है। और फिर जो डीजल इंजन है दो, वो one point five litre diesel manual transmission और one point five litre diesel automatic transmission जो टॉर्क कन्वर्टर के साथ में आएगा। जो पेट्रोल में सी वी टी मिलेगा आपको वो सिक्स स्पीड सी वी टी मिलेगा। टर्बो पेट्रोल में जो डी सी टी होगा वो सेवन स्पीड डी सी टी होगा और जो टॉर्क कन्वर्टर रहने वाला है वो सिक्स स्पीड टॉर्क कन्वर्टर ही रहने वाला है। अब बात करते हैं ऐसे फीचर के बारे में जो कि इंडियन कस्टमर्स को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है और आजकल की गाड़ियों में बहुत ज़्यादा ये देखने को मिलता है और ट्रेंडी ये बनता जा रहा है समय के साथ साथ, जो कि है ADAS, जो है एडवांस ड्राइवर असिस्टेंट सिस्टम। जी बिल्कुल सही सुना आपने, अब hyundai भी देने वाली है ADAS नेक्स्ट creta facelift के साथ में। कैसा क्या सब रहने वाला है, इसकी टेक्नोलॉजी में क्या कुछ बदलाव या क्या कुछ इम्प्रूवमेंट्स वगैरह होने वाले हैं एग्जिस्टिंग कंपटीटर्स के मुकाबले, वो तो गाड़ी आने के बाद ही पता चल सकता है। लेकिन ये हो ये कंफर्म है कि ADAS creta facelift के साथ में आने वाला है। और ये फ़िलहाल अभी एम जी ग्लोस्टर से स्टार्ट करके नीचे के सेगमेंट में भी आ चुका है। X U V seven double O, M G Astor वगैरह भी प्रोवाइड कर रही है। और hyundai ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि मार्केट धीरे धीरे टेक्नोलॉजी की ओर बढ़ रहा है और ऐसे में कई सारी कंपनीज ने अपने प्रोडक्ट्स के साथ ADAS को इंडिया में स्थापित कर दिया है। और ऐसे में फीचर्स के मामले में बॉस hyundai कहाँ पीछे रहने वाली थी। अगर इसकी sibling Seltos facelift twenty twenty two की बात करें तो उसमें भी शायद ADAS आ सकता है, क्योंकि hyundai की एक ही प्रोजेक्ट पे एक ही पार्ट शेयरिंग भी हो, होती है ऑब्वियसली। लेकिन creta में अगर hyundai दे देती है facelift के साथ में ADAS तो there is a very high chance to provide in Seltos two in terms of ADAS advance driver assistant system, जो कि सेल्टोस में बिल्कुल आ सकती है। लेकिन कोई भी कंफर्मेशन उस पर नहीं है। कंफर्मेशन सिर्फ यही है कि creta के साथ में ADAS आ सकता है और जो इंडोनेशिया में लॉन्च की गई है उसके हिसाब से। अब इंडिया में hyundai क्या करते हैं, देती है या नहीं वो अभी सवाल है। और अगर दे भी दिया तो प्राइजेस कितने इंक्रीज़ करती है, याद रखिए प्राइजेस मैं आपको वीडियो के एंड में बताने वाला हूँ।
अगर इसकी कंपटीशन के बारे में बात करें, इसके राइवल्स के बारे में, तो Kia Seltos, M G Astor, Renault Duster, जो कि रेनो डस्टर अभी लिस्ट में नहीं होनी चाहिए क्योंकि आजकल कोई ख़रीदता नहीं है, लेकिन कैपेबल होने की वजह से ये भी कम्पीट कर सकती है creta के साथ में। इसके अलावा फॉक्सवैगन टाइगन, स्कोडा की कुशाक और टाटा की हैरियर जैसी गाड़ियों के साथ इस गाड़ी की कंपटीशन हो सकती है अकॉर्डिंग टू प्राइजेस। और अब बात कर लेते हैं प्राइजेस के बारे में, तो जो है एक्सपेक्टेड है वो eleven to eighteen lakh ex showroom तक की है। जो एग्जिस्टिंग creta अभी है टॉप मॉडल डीजल में आप इसमें और ज़्यादा एटी थाउजेंड या वन लाख तक वन लाख ऐड करके आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इतनी प्राइजेस हो सकती है। लेकिन कुछ भी कंफर्मेशन प्राइजेस भी, भी अभी नहीं बोल सकते क्योंकि hyundai इसमें अगर ADAS दे देता है तो कितनी प्राइजेस इंप्रूव करता है और कितनी बैलेंस रखता है प्राइजेस, वो अभी कोई भी किसी को भी नहीं पता। तो अभी जो प्राइजेस है वो इलेवन टू एटीन और नाइनटीन तक की ही एक्सपेक्टेड की जा रही है। तो यही सब था creta twenty twenty two facelift के बारे में। चलिए आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना और भी ऐसी वीडियोस देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं बहुत जल्द अगली अगली किसी वीडियो के साथ। तब तक के लिए हेलमेट पहनिए, सीट बेल्ट पहनिए, सुरक्षित चलिए। Thank you.